बिल्कुल, जबरदस्त संभावनाएं हैं, इसे शत कहा जाता है, शत का अर्थ है सौ साल, शत वर्ष, शत समवत सरम घृतम का अर्थ है घी, जिसे मिट्टी के घड़े में सौ साल तक धर्ती में दबाया गया है इस समय केरल में लोग दवा कर रहे हैं, और हम नहीं जानते कि इसमें कितनी सचाई है पर मैं जानता हूँ कि इसमें कुछ सचाई है, लोगों ने घी को जमीन में सौरक्षित रखा है, उन्होंने उसे धर्ती में गार दिया और उसे लगभग सौ सालों तक रखा, और ऐसा गी में इलाज करने की बिलकुल जबरदस्त संभावनाए हैं, इसे शत कहा जाता है, शत का आर्थ है सौ साल, शत वर्ष, शत समवत सरम घृतम का आर्थ है घी, जिसे मिट्टी के घड़े में सौ साल तक धर्ती में दबाया गया है, क्योंकि जब घी मिट्टी में सौ साल तक रहता है, तो उतने लंबे समय के बाद घी में कुछ आन्विक बतलाव होते हैं, और वह घी उजस से भरपूर होता है, वह तेजस और प्राण से भरपूर होता है, क्योंकि आखिरकार वातदोश का विशुद्ध सार प्राण है, पित्त का विशुद्ध सार तेजस है, और क प्राण संचार के प्रवा को संभालते हैं। ये पुराण घृतम, श्रेष्टम, ओजस, करम, परम है। तो ये ओजस को बढ़ाता है। तो ओजस, तेजस, प्राण, ये तीन महत्वपून अंच है। ये कोशिका के जीवन को बनाए रखते हैं। कोशिका ज्यादा लंबे समय तक जीवित रह सकती है। योगिक विज्ञान में आमतोर पर ओजस को उर्जा का एक अभौतिक आयाम मना जाता है। क्यूंकि हर भौतिक चीज अभौतिक से ही आई है। अगर आप उर्जा के अभौतिक आयाम का एक सुरक्षा कवच बनाते हैं। सुरक्षा कवच का मतलब ये नहीं है। मतलब कोशिकी इस तरपर हर कोशिका का थोड़ा बहुत अभौतिक आयाम हो यानि उसके चारों और एक घेरा हो। वो कोशिका खुद को इतनी तेजी से स्वस्थ कर लेगी, जिसे जादूई माना जाता है। किसी भी चीज से, किसी चोट या किसी बीमारी से आप बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे। सबसे पहले तो आप इतने बीमार ही नहीं होंगे कि आपको बीमार कहा जाएं। ये इससे तैह होता है कि आपकी जीवन शैली में कितनी अशान्ती है। अशान्ती से मेरा मतलब है आप एक अच्छा शान्ती पूर्ण जीवन जी रहे हैं। मेरी जीवन शैली अशान्त है। मैं फुल स्पीड पर मोटर सैकल चलाता हूँ। तो मेरा जीवन सब्ताहा के साथो दिन, पूरे 365 दिन होता है, कोई दिन नहीं है, कोई रात नहीं है, आपको पता है, कभी-कभी 24 घंटे काम होता है, कभी-कभी 18-20 घंटे काम होता है, ये एक अशांत जीवन शैली है, पर आज तक मैंने एक भी कारेकरम, इस वज़े से रद नहीं किया, कि मैं बीमार हूँ, पिछले 49 सालों में ऐसी कोई चीज नहीं होई है, नहीं, आप जो कह रहे हैं, बहुत सुन्दर है, तो कुछ मातर में ओजस अमेशा आपको साहरा देता है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसा नहीं है, कि मैं अस्वस्त नहीं रहा हूँ, मु ओजस उस तरह की उर्जा है, जो भौतिक नहीं है, अगर आप हमेशा उससे घेरे रहें, अगर हर कोशे का उससे घेरी रहें, तो आपकी ठीक होने की शमता या भौतिक चीजों के असर से परे जाने की आपकी शमता बहुत ज्यादा हो झाल